जय हिंद प्यारे मित्रों, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप अच्छा ही होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं यूपी पुलिस का री एग्जाम के बारे में, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट यूपी पुलिस का फॉर्म भरे थे ऑल इंडिया से, उन कैंडिडेट का ये जो री एग्जाम होने वाला है, जिसका पेपर लीक हुआ था, ठीक है ना, तो इस पर टाइम दिया गया था यानी छः मंथ का। तो छः मंथ के बाद सरकार ये निर्णय लेगा कि कहाँ पे कैसे एग्ज़ाम कराएगा, किस तरह से होगा, ये सारा चीज़ हम बताने वाले हैं। आप लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि यूपी पुलिस का री एग्ज़ाम कैसे होगा, कहाँ होगा, किस तरह से होगा, क्या इस बार धांधली होगा या नहीं होगा, ये सारा चीज़ हम बताने वाले हैं बच्चे। क्योंकि हम एक uppoliceconstable पद के लिए हम भी फॉर्म भरे थे, हम भी एग्ज़ाम देने गए थे, तो हमसे बेहतर और आपको कोई नहीं बता सकता है, ठीक है ना। कैसे सफ़र था, कैसे कैसे पेपर था, कैसे क्वेश्चन था, कितना टाइम था, कहाँ सेंटर था, जाने में कितना हमें परेशानी हुई थी, ये सारा चीज़ हम बताएंगे। और इस बार जो अभी एग्ज़ाम होने वाला है, कब इसका एग्ज़ाम होगा, कहाँ इसका सेंटर देगा, ये सारा चीज़ बताएंगे। क्या आप भी फॉर्म भरे हैं तो सबसे पहले आप कमेंट कर दीजिए कि आप अगर भरे हैं तो कौन सा स्टेट से भरे हैं, कहाँ से हैं, और आप एग्ज़ाम देने इस बार जाइएगा या नहीं जाइएगा। जाइएगा तो इस बार हम मेरे साथ चलिएगा, हम आपको लिया कर चलेंगे। यूपी पुलिस का इस बार फिर से एग्ज़ाम जो होगा, इस एग्ज़ाम को छोड़ेंगे नहीं। पेपर लीक हुआ था क्योंकि मेहनत हम लोग किए थे, बेईमानी लोग बेईमान करके पेपर से सोचे कि हम जीत जाएंगे, लेकिन कहते हैं ना कि बेईमानी का जीत कब तक, याद रखना कि सच्चाई का जो होता है ना, सच्चाई का ही जीत होता है अंत में। आप तो बेईमानी करके पेपर तो मान लेते लीक कर लिए, सारा चीज़ कर लिए, लेकिन सोचे कि जीत जाएं, लेकिन जीत तो नहीं पाए, हार तो गए ना। यानी अभी जो फैसला ले रही है यूपी सरकार, उस फैसले में, उस मीटिंग में बताया जा रहा है कि जो सेंटर होंगे ये सेंटर ऐरा गैरा नहीं होगा, यानी जो पिछले दिया गया था उस सेंटर में नहीं होगा बच्चे, याद रख लेना। यानी अब किस सेंटर चेंज होने वाला है, यानी हमारा जो सेंटर दिया गया था तो ऐसे सेंटर दिया गया था, हमको खुद ढूंढने में लग गया था बच्चे, तो ऐसे सेंटर में नहीं दिया जाएगा, प्रसिद्ध सेंटर दिए जाएंगे। उन सेंटरों में अभी बातचीत चल रही है जहां पे एग्ज़ाम ठीक से हो पाता है और आपकी बड़े शहरों में ही आपको सेंटर मतलब कि मिलेगा और अभी एग्ज़ाम होगा, ठीक। तो ये, ये जो पेपर हुआ था सत्रह फरवरी अठारह फरवरी का, जो दोनों पेपर लीक हुआ था, इस पेपर को लेकर एग्ज़ाम जो होगा बच्चे याद रख लेना, छः मंथ फरवरी से लेकर छः मंथ तक टाइम दिया गया था। छः मंथ अगर हम जोड़े तो आता है मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, यानी अगस्त तक जा सकता है बच्चे। यानी अगस्त में आपका ये पेपर हो सकता है, अगस्त से पहले तो नहीं होगा, क्योंकि छः महीना अभी तो अभी जैसी लोकसभा का अभी चुनाव था, ये ख़त्म हुआ। ये ख़त्म होने के बाद बच्चे अभी सरकार मीटिंग कर रही है और मीटिंग करने में अभी आप लोग जो कुछ न्यूज़ वगैरह, जो भी कटिंग वगैरह पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, ये सारा चीज़ अभी चल रहा है, मीटिंग वगैरह बैठक चल रहा है, कैसे Exam लेना है, कैसे कराना है, ये सारा चीज़ व्यवस्थित किया जा रहा है, टोटल चीज़, ठीक है ना। तो आप तैयार रहिएगा। हम आपको अभी इस चीज़ के बारे में बता देते हैं कि अगस्त में पेपर तो होगा ही होगा, ऐसा बात नहीं है कि नहीं होगा, Exam होगा, कंफर्म है कि होगा, लेकिन हम लोग को पढ़ना है। यानी अभी हमारे पास टाइम जून चल रहा है, जून जुलाई दो महीना टाइम बचे हुए हैं, साठ दिन मान के चलिए, साठ दिन में आपका तैयारी हो जाना चाहिए बच्चे। साठ दिन में अगर एक दिन में एक अगर सेट लगाइएगा तो साठ दिन में साठ सेट दीजिएगा, यानी साठ वो प्रैक्टिस सेट देना है बच्चे, साठ गो प्रैक्टिस सेट दीजिए। अगर आपको मान लेते हैं कि कहाँ से Exam देना है, कैसे टेस्ट वगैरह दें, कैसे मॉक टेस्ट वगैरह दें, इस चीज़ के बारे में बता देते हैं कि अगर आपको फ्री वगैरह में करना है तो अंकित भाटी सर का जो चैनल है उस पर तो वहाँ से प्रैक्टिस सेट ले सकते हैं यूट्यूब वगैरह से। और अगर आपको टेस्ट देना है तो अंकित भाटी सर का एप्लीकेशन से आप दे सकते हैं, रोजगार अंकित सर का। और यूट्यूब वगैरह में जैसे विवेक सर हो गए, एग्जामपुर, एग्जामपुर उनका यूट्यूब चैनल है, तो वहाँ से आप उनका प्रैक्टिस सेट वगैरह ले सकते हैं यूट्यूब से और एप्लीकेशन से ये चीज़ को दे सकते हैं। बाकी आपके पास बुक है या वेबसाइट है या आप, आपके पास नोट्स वगैरह है, किसी से भी आप कर रहे हैं कीजिए। साठ दिन का टारगेट बना लीजिए, पर डे एक दिन आपके लिए कीमती होते जा रहा है, कम होते जा रहा है। साठ दिन में आपका प्रिपरेशन अच्छा से हो जाना चाहिए। आप Exam दिए थे, Exam तो हम दिए थे, कैसा पेपर था, आप दिए थे कैसा पेपर था, आपको पता चल ही गया होगा। पेपर ज़्यादा कुछ नहीं था बच्चे, पेपर था नॉर्मल, यानी ज़्यादातर पेपर में देखने के लिए मिला क्वेश्चन लैंग्वेज वाला बहुत ज़्यादा था, यानी आपकी बुद्धिता को इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन था इसमें, इसलिए आप थोड़ा सा मेहनत कीजिएगा, ठीक है ना। मेहनत में तो पीछे मत हटिएगा। इस बार बेईमानों का तो जीत नहीं होगा, क्योंकि हम मेहनत करने वाले छात्र जो हैं उनका भैया पेपर लीक होता है तो बहुत बड़ा दुख दर्द होता है, क्योंकि उस दर्द में हम झेले हैं, कैसे गए थे Exam देने वो हम ही जान रहे हैं। ट्रेन की जनरल बोगी था, वो पता नहीं चल रहा था कि ट्रेन है या फिर हमें मतलब कि भूसा या बोरी में भरे हुए, ऐसे होके गए थे बच्चे। उस दर्द को हम समझते हैं।
तो आपको इस वीडियो के माध्यम से 60 दिन में अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, जहाँ से बताएं हम कर लीजिए। इस बार Exam देने जाना है बच्चे, सेंटर अलग होगा और अच्छे जगह पर होगा। अब ये बताएंगे कि ये जो आ, अभी जो एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड होगा वो अगस्त वगैरह में ही होगा बच्चे। एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है ना, एडमिट कार्ड आएगा और उस एडमिट कार्ड में आपको बताया जाएगा सेंटर कहाँ होगा। आप किस स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं कमेंट कर दीजिएगा, क्या Exam देने जाना है या नहीं जाना है ये कमेंट कर दीजिएगा। चलेंगे साथ में चलेंगे, लिया चलेंगे, ठीक है ना। अगर आप आसपास के, अगर हमारे नज़दीक का अगर होंगे तो आप अपना कमेंट करके नंबर डाल दीजिएगा, बात कर लेंगे। और चलना है अगस्त में, यानी जून जुलाई टाइम बचे हैं बच्चे, जुलाई में आपका अच्छे तरीके से तैयारी हो जाना चाहिए। तैयारी कर लीजिएगा, मस्ट कर लीजिए, यूट्यूब वगैरह से कर लीजिए, कहीं से कीजिए लेकिन कीजिए, ठीक है ना। तो सरकार का भी निर्णय चल रहा है, अभी जो कुछ नोटिस वगैरह वायरल हो रहे हैं, जो कुछ पेपर वगैरह आ रहे हैं, वो सर, सभी सभी को बता दें कि वो सरकार का भी बैठक चल रही है। ये सारा चीज़ सरकार मतलब सुव्यवस्थित कर रहा है, ठीक से कैसे लेना है, कहाँ लेना है, किस तरह से करना है, इस चीज़ के बारे में बैठक हो रही है, ठीक है ना। तो आपको बहुत जल्दी अभी देखने के लिए मिल जाएगा इसका फिक्स डेट किस तारीख को लेगा, यानी अभी बता दें अगस्त में तो लेगा ही लेगा, छः महीना तक मतलब अगस्त तक जा सकता है। अगस्त में एडमिट कार्ड आता है, वैसा ही हम आपको सारा चीज़ इन्फॉर्मेशन दे देंगे और बता देंगे, ठीक है ना। चलना है यूपी तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा, चलेंगे साथ में, ठीक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।